जय हिंद दोस्तों, स्वागत है Hp general knowledge 53 की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में जानेंगे। हिमाचल प्रदेश में मन लुभावनी और आकर्षित करने वाली अनेक पर्वत श्रृंखलाएं, चोटियां और घाटियां हैं। इन सभी की जो अपनी भौगोलिक, ऐतिहासिक, आर्थिक और सांस्कृतिक विशेषताएं भी हैं और इन सभी को जो समझने के लिए इन श्रृंखलाओं को जो समझना काफ़ी आवश्यक है। हिमाचल प्रदेश में जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनको समझने के लिए जो है हिमालय को जो है तीन भागों में बांटा गया है। उसमें जो पहला भाग है उसको नाम दिया गया है लघु हिमालय। लघु हिमालय को बाह्य हिमालय के नाम से भी जाना जाता है और इसे लोअर हिल्स के नाम से भी जाना जाता है। और दूसरा जो इसका भाग है वो है मध्य हिमालय। मध्य हिमालय यानी कि मिड हिल्स, और मिड हिल्स को जो है वो इनर हिमालय के नाम से भी जाना जाता है और इसे आंतरिक हिमालय के नाम से भी पुकारा जाता है। और तीसरा जो पार्ट है वो है महान हिमालय। महान हिमालय यानी कि ग्रेटर हिमालय। इन सभी को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और इसमें हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे, तो इसमें हम डिस्कस करेंगे कि इनकी हाइट क्या है और इनमें कौन-कौन सी पर्वत श्रेणियां हैं, वर्षा इसमें कितनी होती है, फसल इनमें कौन-कौन सी जो है उगाई जाती है, मिट्टी का प्रकार यहाँ पर कैसा है। और इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पर डिस्कस करेंगे जहाँ से परीक्षा में हर बार जो है पूछे जाते हैं प्रश्न, वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लघु हिमालय को। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। और इसको जो समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना है कि जो लघु हिमालय है यानी कि लोअर हिल्स है वो कहाँ है। तो लोअर हिल्स जो हैं वो ये हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो है ये सारा का सारा ये मैदानी इलाका है और मैदानी इलाके से जो ऊपर की तरफ शुरू होती है पहाड़ियाँ उनको जो कहते हैं उनको कहते हैं लोअर हिल्स। लोअर हिल्स के बाद आती हैं मिड हिल्स। मिड हिल्स का ये जो एरिया आ गया है आपका वो मिड हिल्स है। ये जो एरिया है ये मिड हिल्स है और इसके बाद का जो एरिया है वो है ग्रेटर हिमालय। इनको समझने के लिए जो है आइए समझते हैं यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के मैप के द्वारा। तो हिमाचल प्रदेश के मैप में ये जो है ये आ गई आपका शिवालिक या फिर Outer Himalaya इसको कहा जाता है, Lower Himalaya जो है इसको कहा जाता है। लोअर के बाद ये जो बीच का एरिया है इसको कहा जाता है मिड हिल्स, और मिड हिल्स के बाद ये जो है आपका ये जो है वो ग्रेटर हिमालय है। तो लोअर हिल्स में कौन-कौन से एरिया आते हैं, तो आपका जो ये आ गया सिरमौर, दूसरा आपका आ गया यहाँ पर सोलन, बिलासपुर, मंडी, ऊना, और कांगड़ा जो है यहाँ पर आपका जो है यहाँ पे लोअर हिल्स में एरिया आ रहा है। उसके बाद मिड हिल्स में ये है और उसके बाद जो है वो Outer Himalaya में है, ग्रेटर हिमालय में है। तो मिड हिल्स में कौन कौन सा एरिया है यहाँ पर, तो सिरमौर के जो ऊपरी इलाके हैं, जैसे आप यहाँ इस वीडियो में देख सकते हैं, सिरमौर के ऊपरी इलाके जो हैं यहाँ पर आ रहे हैं। ये तो फिलहाल हम ऐसे ही डिस्कस कर रहे हैं, इसके बाद हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सिरमौर का जो ऊपरी इलाके हैं वो इसमें आ रहे हैं, मिड हिल्स में आ रहे हैं। और उसके बाद जो है, उसके बाद ये आगे मंडी के कुछ एरिया है, सोलन का एरिया है, बिलासपुर का एरिया है, वो इसमें आ रहा है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे अपना लघु हिमालय यानी कि लोअर हिल्स। तो लघु हिमालय यानी कि लोअर हिल्स की जो ऊंचाई है वो कितनी है, तो इसकी ऊंचाई जो है 350 मीटर से 1500 मीटर तक है। 350 मीटर से इन पहाड़ों की ऊंचाई शुरू होती है और ये लगभग 1500 मीटर तक ये जाते हैं। पर्वत श्रेणी कौन कौन सी है इसमें, तो पर्वत श्रेणी में है इसमें शिवालिक पर्वत श्रेणी। शिवालिक पर्वत श्रेणी है जिसको कहा जाता है शिवालिक। शिवालिक यानी कि शिव की अलका, अलका यानी कि जटाएं। तो इसका जो पुराना नाम था, शिवालिक पर्वत श्रेणी का पुराना नाम जो था वो मैनक पर्वत था। तो मैनक पर्वत जो है इसकी पर्वत श्रेणी है, लघु हिमालय की पर्वत श्रेणी है। और वर्षा की बात करें तो वर्षा जो है यहाँ पर 150 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर तक यहाँ पर बारिश होती है। बात करें इनके एरिया की, क्षेत्र कौन कौन से इसमें आते हैं, तो इसमें जो क्षेत्र आते हैं वो हैं सिरमौर, जैसे कि हमने वीडियो में बताया, पिछले diagram में आपको बताया, सिरमौर, सोलन, बिलासपुर, हमीरपुर, ऊना, कांगड़ा और चंबा। ये जो है सिरमौर का जो इसमें कौन कौन से एरिया आता है, पांवटा साहिब, काला अम्ब, नाहन, सोलन, बिलासपुर, हमीरपुर, ऊना और मंडी की बल्ह घाटी, जोगिंदरनगर घाटी और कांगड़ा के निचले क्षेत्र जैसे कि इंदौरा वगैरह जो भी है वो इसमें जो है आते हैं, लघु हिमालय में आते हैं। चंबा का डलहौजी भी इसी में आता है, भटियात, चुराह और चंबा तहसील जो है वो इसी में आती है, Lower Himachal में आती है, Lower Himalaya में आती है। और फसल यहाँ पर कौन कौन सी बोई जाती है, तो फसल की बात करें तो यहाँ पर मक्का, गेहूँ, अदरक, गन्ना, धान, आलू और नींबू प्रजाति के फलों के लिए ये जो है वो काफ़ी फेमस घाटी है। कौन सी घाटी? शिवालिक घाटी यानी कि लोअर हिल्स जो है काफ़ी फेमस है नींबू प्रजाति के फलों के लिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि नींबू प्रजाति के फलों के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है। तो मिट्टी का प्रकार कैसा है, तो मिट्टी जो है ये जल्दी टूटने वाले कणों से बनी है, जिसके कारण जो है यहाँ पर भूमि कटाव हो जाता है।
और बात करें इसकी सबसे ऊंची चोटी की, तो शिवालिक घाटी की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है हाथीधार। हाथीधार की जो ऊंचाई है वो है 5256 फीट ऊंचाई है। और ये जो है एक नेचुरल बाउंड्री बनाती है, किसके बीच में? कांगड़ा और चंबा के बीच में एक नेचुरल बाउंड्री बनाती है। तो ये तो बात होगी हमारे लघु हिमालय यानी कि Lower Himalaya के बारे में। अब देखते हैं मध्य हिमालय के बारे यानी कि Mid Himalaya के बारे में। Mid Himalaya जिसको इनर माउंटेन या फिर आंतरिक हिमालय भी कहा जाता है, तो इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई जो है 1500 मीटर से लेकर 4500 मीटर तक इसकी ऊंचाई है। न्यूनतम ऊंचाई इसकी 1500 मीटर है, हाईएस्ट इसकी 4500 मीटर है। और इसको जो है हिमाचल का सेंटर पॉइंट भी कहा जाता है। और पर्वत श्रेणी की बात करें तो इसमें कौन कौन सी दो पर्वत श्रेणी आती हैं, एक आती है धौलाधार, दूसरी आती है पीर पंजाल। धौलाधार जो है बर्फ से ढके रहने के कारण इसको श्वेत चोटी भी कहा जा सकता है। और मेनली जो इसे कहा जाता है तो किस नाम से इसको पुकारा जाता है, तो इसको पुकारा जाता है मोलक पर्वत के नाम से। मोलक पर्वत जो है इसका पुराना नाम है। ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि जो धौलाधार है उसका पुराना नाम क्या है, मोलक पर्वत। और जो शिवालिक है उसका नाम पुराना क्या है, मैनक पर्वत। मैनक और मोलक में कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद जो है वो पीर पंजाल है। तो पीर पंजाल जो है वो मध्य हिमालय की ये सबसे लंबी श्रृंखला है और ये कुल्लू को जो है वो लाहौल से अलग करती है। कुल्लू को ये लाहौल से अलग करती है पीर पंजाल, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी। तो वर्षा की बात करें तो यहाँ पर वर्षा कितनी होती है, तो 120 से 130 सेंटीमीटर तक यहाँ पर बारिश होती है, यानी कि शिवालिक से थोड़ा कम यहाँ पर बारिश होती है। क्षेत्र की इसमें बात करें तो धौलाधार में आ गया आपका शिमला, कुल्लू, कांगड़ा, चंबा के जो दक्षिण भाग हैं, दक्षिण एरिया हैं, मतलब निचले एरिया हैं, वो धौलाधार में आते हैं। और पीर पंजाल मुख्यतः जो है वो चंबा में है और ये चंबा को जो है वो बड़ा भंगाल से ये काटती है। पीर पंजाल जो है वो चंबा को बड़ा भंगाल से भी अलग करती है और कुल्लू को लाहौल से भी ये अलग करती है। धौलाधार की बात करें तो धौलाधार शुरू कहाँ से होती है, तो शुरू होती है ये खेड़ी, खेड़ी नामक स्थान से ये शुरू होती है और बद्रीनाथ जो कि उत्तराखंड में है वहाँ तक ये फैली हुई है धौलाधार। और खेड़ी कहाँ पर है, जहाँ पर रावी नदी जो है हिमाचल प्रदेश को छोड़कर चली जाती है, उस जगह को कहा जाता है खेड़ी, उस स्थान का नाम है खेड़ी। तो एरिया आपको बताए इसमें कौन कौन से एरिया है, शिमला, कुल्लू, कांगड़ा, चंबा।
सिरमौर के जो पछाद व रेणुका तहसील हैं, जो जैसे कि आपको बताया था कि सिरमौर के अपर पार्ट जो थे वो Mid Himalaya में आते थे, जैसे diagram में आपको बताया था, यहाँ पर पीछे diagram में आपको बताया कि सिरमौर के जो अपर पार्ट हैं यानी कि पछाद व रेणुका तहसील और मंडी के जो चच्योट और करसोग हैं वो भी Mid Himalaya में आते हैं। और कांगड़ा के डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के जो पालमपुर बैजनाथ हैं, बैजनाथ पालमपुर के ऊपरी क्षेत्र हैं और बैजनाथ के छोटा बंगाल बड़ा बंगाल जो है वो इसमें आते हैं। बड़ा बंगाल का निचला क्षेत्र और छोटा बंगाल जो है वो Mid Himalaya में आता है। बात करें ऊपरी शिमला की पहाड़ियों की, चूड़धार, चूड़ चांदनी वो भी इसमें आते हैं और कुल्लू भी इसमें जो है वो आती है, मध्य हिमालय में यहाँ पर आती है। फसलों की बात करें तो राजमा जो है यहाँ पर मुख्य फसल है, मक्का, गोभी, आलू, सेब आदि जो है यहाँ की मुख्य फसलें हैं। पेड़ों की बात करें तो अखरोट, देवदार, रई, तोस और सेब के वृक्ष जो हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। Mid Himalaya में किस प्रकार के जो वृक्ष पाए जाते हैं तो फर स्प्रूस के वृक्ष जो हैं यहाँ पर ज़्यादा पाए जाते हैं। जो हमारा Lower Himalaya था उसमें किस प्रकार के पेड़ पाए जाते थे तो Lower Himalaya में जो पेड़ पाए जाते थे वो पाए जाते थे जैसे कि खैर हो गया, कचनार, आम, शीशम, शहतूत, ब्यूल, बांस आदि जो थे वो उसमें पाए जाते थे। और नींबू प्रजाति के फल जो थे वो Lower Himalaya में पाए जाते थे। और इसमें जो पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं अखरोट, देवदार, रई, तोस, सेब इत्यादि के वृक्ष जो हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। मिट्टी जो है यहाँ की हल्की चिकनी, हल्की रेतीली और गहरे भूरे रंग की होती है और मुख्यतः इसमें ग्रेनाइट और अदर क्रिस्टलाइन रॉक्स यानी कि चट्टानें जो हैं वो इसमें पाई जाती हैं Mid Himalaya में। इसके बाद अब बात करते हैं महान हिमालय, बृहद हिमालय यानी कि ग्रेटर हिमालय की। तो महान हिमालय यानी कि बृहद हिमालय या फिर ग्रेटर हिमालय जिसे कहा जाता है उसके बारे में हम जानेंगे। तो इसकी ऊंचाई जो है जो 4500 मीटर से लेकर 7026 मीटर तक इसकी ऊंचाई है। 4500 मीटर इसकी न्यूनतम ऊंचाई है और 7026 मीटर जो है इसकी अधिकतम ऊंचाई है। और 7026 मीटर पर कौन सी चोटी है तो सिला जो है सबसे ऊंची चोटी है 7026 मीटर पर, जो कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है सिला वो है। बात करें पर्वत श्रेणी कौन सी है इसमें, तो पर्वत श्रेणी जो है इसमें जांस्कर पर्वत श्रेणी जो है यहाँ पर है और ये प्रदेश की अंतिम पर्वत श्रृंखला है जो कि स्पीति, किन्नौर और कश्मीर को तिब्बत से जो है वो अलग करती है। वर्षा की बात करें तो यहाँ पर वर्षा बहुत ही कम होती है और ये जो है ये क्षेत्र जो है यानी कि ग्रेटर हिमालय का क्षेत्र जो है वो ड्राई फ्रूट्स के लिए काफ़ी उपयोगी है।
एरिया की बात करें तो चंबा की पांगी तहसील, लाहौल स्पीति, किन्नौर जो है इस क्षेत्र में जो है वो आते हैं। फसलों की बात करें, आड़ू, सेब, मसाले और ड्राई फ्रूट, ड्राई फ्रूट्स इत्यादि जो हैं वो यहाँ पर जो है काफ़ी मात्रा में जो है उगाए जाते हैं। अब देखते हैं कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न जो कि यहाँ से बनते हैं, इस वीडियो से बनते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर क्या बन रहा है कि हिमालय पर्वत की निचली पहाड़ियों को क्या कहते हैं? तो हिमालय पर्वत की जो निचली पहाड़ियाँ हैं उनको क्या कहते हैं? अभी अभी आपको पढ़ाया गया है, आपने यहाँ पर जो उत्तर है वो सोचना है और बताना है कि क्या आप सही कर पा रहे हो उस उत्तर को। तो ऑप्शन दिए हैं, पहला ऑप्शन है धौलाधार, दूसरा ऑप्शन है शिवालिक, तीसरा ऑप्शन है जांस्कर, चौथा ऑप्शन है पीर पंजाल। तो इसका जो सही जवाब है कि हिमालय पर्वत की निचली पहाड़ियों को जो कहते हैं, क्या कहते हैं उनको? शिवालिक। तो शिवालिक जो है हिमालय पर्वत की निचली पहाड़ियों को कहते हैं। अगला प्रश्न है कि हाथीधार किन दो जिलों की सीमा बनाती है? तो हाथीधार किन दो जिलों की सीमा बनाती है? ऑप्शन है कांगड़ा और कुल्लू, किन्नौर और लाहौल स्पीति, कांगड़ा और चंबा, या फिर मंडी और कुल्लू। तो हाथीधार जो है वो कांगड़ा और चंबा के बीच में नेचुरल बाउंड्री बनाती है। ऑप्शन सी जो है वो सही जवाब है। और इसकी जो ऊंचाई है वो भी आपको याद रखनी है। तो इसकी ऊंचाई जो है पाँच हज़ार दो सौ छप्पन फीट है। अगले प्रश्न की बात करें तो इसमें पूछा गया कि हिमाचल प्रदेश को मैदानों से पृथक करने वाली श्रृंखला कौन सी है? तो हिमाचल प्रदेश को मैदानों से कौन सी जो पर्वत श्रृंखला है वो अलग करती है? क्या ये धौलाधार है, शिवालिक है, जांस्कर है या फिर पीर पंजाल है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी शिवालिक। शिवालिक पर्वत श्रृंखला जो है वो हिमाचल प्रदेश को मैदानों से अलग करती है। अगला जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है कि किस पर्वत चोटी को श्वेत चोटी के नाम से भी जाना जाता है? तो श्वेत चोटी के नाम से किसे जाना जाता है ये तो आपको याद रह ही गया होगा। तो धौलाधार को जो है श्वेत चोटी के नाम से जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर जो है वो बर्फ़ पड़ी रहती है हमेशा, यहाँ पर काफ़ी जो है वो ग्लेशियर भी हैं, तो इस कारण जो है इसे श्वेत चोटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि नींबू प्रजाति के फल मुख्यतः कौन से हिमालय में पाए जाते हैं? क्या ये ग्रेटर हिमालय में पाए जाते हैं, Mid Himalaya में पाए जाते हैं, ट्रांस हिमालय में पाए जाते हैं या फिर Lower Himalaya में पाए जाते हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यानी कि Lower Himalaya में नींबू प्रजाति के फल पाए जाते हैं। शिवालिक घाटियों में, शिवालिक पर्वत श्रृंखलाओं में जो है वो नींबू के, नींबू प्रजाति के फल मुख्यतः पाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, पूछा गया है निम्न में से कौन से हिमालय में सबसे कम वर्षा होती है? तो सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है? Greater Himalaya, mid Himalaya, inner Himalaya या फिर Lower Himalaya. Lower himalaya में जो है सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। कितनी होती है? 150 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर सालाना यहाँ पर बारिश होती है और ग्रेटर हिमालय में जो है वो सबसे कम बारिश होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें पूछा गया है कि शिला पर्वत चोटी किस पर्वत श्रृंखला में है? क्या ये धौलाधार में है, शिवालिक में है, जांस्कर में है या फिर पीर पंजाल में है? तो शिला पर्वत चोटी जो है वो आपकी ग्रेटर हिमालय में है और ग्रेटर हिमालय की किस पर्वत श्रृंखला में है? ये जांस्कर पर्वत श्रृंखला में है। ऑप्शन सी सही जवाब है। ऊंचाई कितनी है इसकी? 7026 मीटर इसकी ऊंचाई है, ये आपको याद रखना है। तो शिवालिक पर्वत श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? शिवालिक पर्वत श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन दिए हैं हाथीदार, दागनीदार, शिला या फिर नारगू। तो शिवालिक पर्वत श्रेणी में सबसे ऊंची जो चोटी है वो है हाथीदार। अगला प्रश्न है जो कि हमारे व्यूअर्स के लिए है, इसमें पूछा गया है कि एशिया का मौसम निर्माता किसे कहा जाता है? तो एशिया का मौसम निर्माता किसे कहा जाता है? आपको अगर ये उत्तर मालूम है तो हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताइए कि एशिया का मौसम निर्माता किसे कहा जाता है। और हमें यह भी ज़रूर बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए हमारे चैनल की वीडियो, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें हमारा ये प्रश्न। तब और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।